सो Hii Guys, आप सभी का स्वागत है Aman Gagotra यूट्यूब चैनल में। YouTube studio में दो न्यू अपडेट्स किए गए हैं, दोनों ही अपडेट्स बहुत ही अच्छे हैं। आप इन अपडेट से अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं, अपने यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर्स, वॉच टाइम, व्यूज़ को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे ये दो अपडेट जो किए गए हैं उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उसी के साथ यहाँ पे बहुत से स्मॉल क्रिएटर्स को इसमें प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, उसका भी सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ पे बात करते हैं कि कौन से दो न्यू अपडेट्स किए गए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ऐसा पता चल जाए कि आपकी जो ऑडियंस है, आपके जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, चाहे वो 100, 200 या फिर 1000, 10,000, जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं आपके चैनल के, आपकी ऑडियंस है, वो किन वीडियोस को देखना पसंद करते हैं, यानी कि अदर चैनल की वीडियोस को किन वीडियोस को देखना पसंद करते हैं या फिर किन चैनल्स को देखना पसंद करती हैं, ऐसा आपको अगर पता चल जाए तो आप जो है उसी टाइप की वीडियोज़ बना सकते हैं, जिससे कि आपकी वीडियोज़ जो है वो ज़्यादा प्रमोट होने लगेंगी, यूट्यूब जो है उसे ज़्यादा सजेस्टर में, रिकमेंड में भेजेगा। तो यहाँ पे जो है उसी का अपडेट किया गया है। यूट्यूब ने यहाँ पे यूट्यूब क्रिएटर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा ये अच्छा अपडेट किया है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि कहाँ पे आपको ये अपडेट देखने को मिलेगा। सिंपल आपको अपने यूट्यूब स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है अपने मोबाइल में। Then उसके बाद यहाँ पे आपको आपका डाटा एनालिटिक्स का ऑप्शन मिलता है। सिंपल आपको अपनी डाटा एनालिटिक्स में जाना है। डाटा एनालिटिक्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है ऑडियंस का। तो ऑडियंस के ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है और नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा other videos that your audience watched. तो यहाँ पे जो है सेवन डेज का जो डाटा है, यानी कि सेवन डेज के अंदर अंदर आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं, आपकी जो ऑडियंस है, वो अदर चैनल्स की किन किन वीडियोस को देख रहे हैं। यहाँ से आप पता कर सकते हैं कि किन किन वीडियोस को जो है आपकी ऑडियंस देख रही है और आप जो है उन्हीं टॉपिक्स पे नेक्स्ट जो वीडियोस हैं वो बना सकते हैं, जिससे कि आपकी जो वीडियो की ग्रोथ है वो ज़्यादा होगी, आपके सब्सक्राइबर्स, वॉच टाइम सब कुछ बढ़ेगा, क्योंकि आपको जो है इस चीज़ का पता चल जाएगा कि आखिर आपकी ऑडियंस क्या देखना चाहती है, जो भी वो देखना चाहती है आप उस तरह का कंटेंट जो है डिलीवर करेंगे। तो ऐसे में जो है आपके चैनल की ज़रूर से ग्रोथ होगी। तो यहाँ पे ये जो अपडेट है काफ़ी अच्छा किया गया है और यहाँ पे लास्ट सेवन डेज़ का ही आपको वीडियोज़ दिखाई जाएंगी जो भी यहाँ पे आपकी ऑडियंस देखना पसंद करती है। उसी के साथ नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो यहाँ पे ये है कि अगर आपको ये पता चल जाता है कि किन वीडियोस को आपकी ऑडियंस देख रही है, लेकिन अगर आपको ऐसा भी पता चल जाए कि किन चैनल्स की वीडियोस को देख रही है आपकी ऑडियंस, तो वो भी यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा other channels that your audience watch. तो यहाँ पे जो है 28 डेज का जो डाटा है वो आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि जितने भी आपके ऑडियंस है, सब्सक्राइबर्स हैं, वो 28 डेज में किन किन चैनल्स को देख रही है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और उसी के साथ यहाँ पे जो भी ऑडियंस आपकी अदर चैनल्स की वीडियोस देखेगी या फिर चैनल्स को देखेगी, वो यहाँ पे आपको वही दिखाए जाएंगे जिनके की सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स होंगे और जिन पे भी ज़्यादा सबसे व्यूज़ आते होंगे, उन्हीं चैनल्स को, उन्हीं वीडियोस को आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा, ताकि जो है आप भी उस तरीके की वीडियोस बनाएंगे तो आपकी जो वीडियो है वो सर्चिंग रिजल्ट में जाए, सजेस्टेड में जाए, रिकमेंड में जाए। तो ऐसे में जो है यहाँ पे यूट्यूब ने ये जो अपडेट है काफ़ी अच्छा किया है। तो यहाँ पे अब बात करते हैं कि अगर आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि आपको ये ऑप्शन तो देखने को मिल रहा है लेकिन इसमें आपका जो डाटा है वो शो नहीं हो रहा है, यानी कि सेवन डेज में आपकी ऑडियंस ने कौन कौन सी वीडियोस देखी हैं वो देखने को नहीं मिल रहा है, ट्वेंटी एट डेज के अंदर किन किन चैनल्स को आपकी ऑडियंस ने देखा है वो अगर आपको देखने को नहीं मिल रहा है तो इसका एक ही सोल्यूशन है कि अगर आपके यूट्यूब चैनल पे 500, 600 इतने व्यूज़ आते हैं, अगर एवरेज आ रहे हैं यानी कि हर वीडियो पे इतने आ रहे हैं, तब भी जो है आपको यहाँ पे डाटा शो हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी वीडियो पे 50 टू 100 व्यूज़ आ रहे हैं और किसी किसी वीडियो पे जो है आपके मैक्सिमम व्यूज़ चले जाते हैं 5000, 2000, 1000 इतने व्यूज़ चले जाते हैं, तो यहाँ पे जो है आपको डाटा शो नहीं होगा, क्योंकि आपकी जो एवरेज व्यूज़ है यहाँ पे 500 टू 1000 के बीच में आने चाहिए। और यहाँ पे ताकि यूट्यूब को पता चल सके कि आपकी जो ऑडियंस है वो यहाँ पे आपकी वीडियोस देखती है, ताकि वो उन्हीं का डाटा जो है वो आपको शो करवा सके। अगर आप किसी की भी अदर की वीडियो उठा के अपने यूट्यूब चैनल पे डाल देते हैं और यहाँ पे आपकी वीडियो जो है वो वायरल हो जाते हैं, तो ऐसे में आपको बहुत सारे यहाँ पे ऐसे चैनल्स देखने को मिलेंगे जिन्हें कि आप यहाँ पे जानते भी नहीं होंगे, और यहाँ पे कुछ ऐसी वीडियोस आपको शो होंगी जो कि आपने खुद भी नहीं देखी होगी, क्योंकि आपका जो कंटेंट है वो आपने किसी और का डाला है। तो ऐसे में जो है वो वीडियो कहाँ कहाँ देखी जा रही है तो डाटा जो है यूट्यूब उसी का उठा के आपको दिखा देगा। तो ऐसे में जो है अगर आप काम कर रहे हैं यूट्यूब पे तो आपको अपनी एक ही नीश पे काम करना है जिससे कि आपका जो डाटा है वो शो हो जाए। तो यहाँ पे मैं आप, आपको बता दूं कि हमारे यूट्यूब स्टूडियो की एनालिटिक्स में हमारा ऑडियंस में यहाँ पे ये ऑप्शन में डाटा क्यों नहीं दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि हमारे जो एवरेज व्यूज़ हैं वो अभी कम आते हैं, और उसी के साथ यहाँ पे मैंने अपनी कैटेगरी भी चेंज करी है, यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स, यहाँ पे यूट्यूब अपडेट्स के बारे में अब आपको रेगुलर बताता हूँ। तो यहाँ पे जो है अभी के लिए हमारा जो डाटा है वो शो नहीं हो रहा है, लेकिन कुछ टाइम के बाद जो है हमारा भी डाटा शो हो जाएगा। जैसे ही हमारे यूट्यूब चैनल की वीडियोज़ पे थोड़े एवरेज व्यूज़ आने लगेंगे तो हमारा भी जो डाटा है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको भी क्या करना है कि अगर आपका जो डाटा है वो शो नहीं हो रहा है, यहाँ पे आपके वो सेवन डेज़ में वीडियोज़ देखने को नहीं मिल रहे हैं, ट्वेंटी एट डेज़ में वीडियोज़ देखने को, चैनल्स देखने को नहीं मिल रहे हैं, तो यहाँ पे जो है आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना है और अपने यूट्यूब चैनल पे ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ डालनी है एक ही कैटेगरी से रिलेटेड। तो यहाँ पे जो है आपको भी इस तरीके का डाटा जो है वो देखने को मिल जाएगा। तो आई होप कि आपको इस वीडियो में समझ में आ गया होगा। तो अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.